रक्षा बंधन का तयोहार नज़दीखे और ऐसे में सारी बहने राखी खरीदने से लेकर राखी बनाने की तयारियों में जुट गई हैं ताकि वो अपने भाई की कलाई पर ये राखी बांध पाए बिहार सहित पूरे देश भर में लड़किया बच्चिया राखी बनाने की तयारियों में जुट गई है और अब ये राखी ना केवल वो अपने भाईयों को पहनाएगी बलकि देश के नौजवानों को भी पहनाई जाएगी ये राखी एलोसी पर तैनात जवान भी पहनेंगे और ये तस्वीर निकल कर सामनी आई है ये तस्वीर दरसल गया की तस्वीर है व्रिक्ष वीद चेंज नाम की संथा जहाँ पर आयाईटी की तयारी करवाई जाती है छात्र छात्राओं को पढ़ाया जाता है ताकि वो आ पाम तैनात जवानों के पास पहुँचे और वो अपने कलाई पर इस राखी को बांध पाए तस्वीरे आप साफस्तोर पर देखिए तमाम बच्चिया एक जूट होकर बैठे हुई है और ये बच्चिया राखी बना रही है अपने हाथों से तयार इस राखी को ये तमाम बच्चिया एलोसी पर तैनात जवानों को भीजेगी और वो इस राखी को पहनेंगे पोश्ट के माध्यम से ये राखी जवानों तक जाएगी और प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी के पास भी ये राखी जाएगी और इसी राखी को प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी अप बेखद काम किये हैं, देश की महिलाओं को रोजगार दिया, कैसे वो आत्म निर्भर बन पाएं, कैसे वो रोजगार पा सके, काम कर सके, ये तमाम काम प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने किया है, महिलाओं के हित के लिए काम किया और इस वजह से ये तमाम बच्चियां प् यहां की छात्राइं काफी जागरोख है और जब रक्षा बंधन का तयोहार नजदीक है तो यहां वरिक्ष वीदा चेंज में पढ़नी वाली छात्राइं प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी के लिए राखी बना रही है राखी प्रधान मंत्री को भीजी जाएगी छात्राओं का कहना है कि प्येम मोदी ने देश की महलाओं के लिए बहुत काम किया है और ये तमाम बच्चियां ना केवल प्येम बलकि एलोसी परतैनात तमाम जवान को भी राखी भेजेगी 26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं जारखंड के चात्रों एवं अभिभावकों के बीच सरवादिक विश्वस्निय एवं लोकप्रियसंस्थान गोल नेशन्स लीडिंग इंस्टिटूट हमारा विश्वास गोल के साथ